हेलो नमस्कार बच्चों, प्यारे बच्चों, आज मैथ में nine chapter some applications of trigonometry, some applications of trigonometry या त्रिकोणमिति की कुछ अनुप्रयोग, त्रिकोणमिति के कुछ अनुप्रयोग आज हम ये सीखने जा रहे हैं। और बच्चों इस चैप्टर की खास बात यह है कि जो आप लोगों ने ट्रिग्नोमेट्री में सीखा था उसी का ही एक यूज बताएंगे कि भाई आप ट्रिग्नोमेट्री जो पढ़ रहे थे उसका यूज कहां पर है। तो बहुत ही छोटे लेवल पर आपको इसका यूज बताया जा रहा है, ठीक है। बाकी आगे जब जैसे जैसे आप पढ़ाई करेंगे तो उसकी नए नए यूजेस जानेंगे। फिलहाल अभी एक छोटे लेवल पे इसका यूज बताया जा रहा है, वो देखिए। तो बच्चों आपको इसमें क्या सीखना है, पहले पहले आप ये ध्यान से देखिए। सबसे पहले मैं आपको इसके अंदर बताऊंगा कि दो तरह के एंगल के बारे में पढ़ना है आपको, कोण के बारे में पढ़ना है। एक एंगल ऑफ एलिवेशन, उन्नयन कोण, ठीक है, और एंगल ऑफ डिप्रेशन, ठीक है, अवनमन कोण, ठीक है, उन्नयन कोण, अवनमन कोण। अब जरा ध्यान से सुनेंगे इस बात को भी। क्या सुनेंगे कि एंगल ऑफ एलिवेशन और एंगल ऑफ डिप्रेशन में क्या होता है कि एंगल ऑफ एलिवेशन मतलब जैसे मान लीजिए कोई बंदा यहां जमीन पे खड़ा है, ये ये कोई एक पर्सन है यहां खड़ा है और यहां पे ये कोई खंबा है, ठीक है, इस खंबे के टॉप को देख रहा है। तो इसने क्या किया, नीचे से ऊपर की तरफ देखना शुरू किया। तो जब हम लोग किसी चीज को नीचे से ऊपर की तरफ देखना शुरू करेंगे तो अपने गर्दन को ऊपर उठाएंगे। जैसे मान लीजिए अगर मुझे अपने ऊपर सामने वाली लाइट को देखना है तो मैं ऐसे करके देखूंगा तब मुझे देखेगा। अगर मैं ऐसे करके देखूंगा तो वो नीचे नहीं दिखेगा, मुझे ऐसे करके देखना पड़ेगा, यानी अपने हॉरिजॉन्टल पॉइंट से ऊपर की तरफ देखूंगा तब मुझे ऊपर वाली चीज दिखाई देगी। यानी एंगल ऑफ एलिवेशन ये होता है, उन्नयन कोण वो होता है जब हम नीचे से ऊपर देखते हैं। उसके बाद एंगल ऑफ डिप्रेशन की अगर बात की जाए तो मान लीजिए आप किसी लाइट हाउस पे यहां पर बैठे हैं, ठीक है, और यहां पर कोई नाव है, यहां पर कोई बोट है, ठीक है, आप इस बोट को देख रहे हैं तो आपने कहां देखा भाई, आपकी सीध ये रही, ठीक है, आपने ऊपर से नीचे की तरफ देखा, मतलब ये एंगल क्रिएट किया, और ये दोनों लाइन तो आपस में पैरेलल बनाती है, तो इसका मतलब ये जो एंगल होगा थीटा, वही एंगल ये होगा थीटा, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा, जब ऊपर से नीचे की तरफ देखते हैं, ऊपर से नीचे की तरफ देखते हैं तो एंगल ऑफ डिप्रेशन, और जब नीचे से ऊपर की तरफ देखते हैं तो एंगल ऑफ एलिवेशन। इस तरीके से बच्चों हम लोग इसके ऊपर काम करते हैं। तो ध्यान से देखिएगा, फिर से बता दिया मैंने आपको कि जब नीचे से ऊपर की तरफ देखते हैं, नीचे से ऊपर की तरफ देखते हैं तो उन्नयन कोण, और जब ऊपर से नीचे की तरफ देखते हैं तो कौन सा कोण? अवनमन कोण, एंगल ऑफ डिप्रेशन। ठीक है, चलिए फटाफट नोट कर लीजिए इसको, फिर मैं आपको कुछ फॉर्मूले लिखवा देता हूं जो आपने पहले भी पढ़ लिए हैं, लेकिन मैं फिर से एक बार लिखवा दूंगा। ठीक है, चलिए नोट कीजिए। चलो वीडियो पॉज करके नोट कर लिया होगा, अब देखो आगे। ठीक है, ध्यान से देखेंगे बच्चों। आपको सबसे पहले तो टेबल याद होनी चाहिए। टेबल एक बार फिर से लिखवा देता हूं मैं, अगर कहोगे तो। टेबल लिख लो, theta zero, thirty, forty five, sixty, ninety, sine theta, cos theta, tan theta, cosec theta, sec theta और कॉट थीटा। तो जीरो साइन जीरो जीरो होता है, ये वन बाय टू होता है, ये वन बाय रूट टू होता है, ये रूट थ्री बाय टू होता है, ये वन होता है, ये वन, ये रूट थ्री बाय टू, ये वन बाय रूट टू, ये वन बाय टू, ये जीरो, ये जीरो, टू से टू कट गया one by root three, root two से रूट टू कट गया वन, टू से टू कट गया रूट थ्री और ये इन्फिनिटी। ठीक है, कॉसेक साइन का उल्टा होता है, हमें अच्छे से पता है, तो जीरो का इन्फिनिटी, इसका टू, इसका रूट टू, इसका टू बाय रूट थ्री और इसका वन। कॉस थीटा का सेक थीटा, वन का one, two by root three, root two, two और इसका इन्फिनिटी। टेन का उल्टा कॉट तो infinite, root three, one, one by root three और इन्फिनाइट का उल्टा जीरो। तो ये टेबल बताया था जिसमें से आपको बस तीन एंगल बहुत अच्छे से याद रखने हैं, थर्टी, फोर्टी फाइव, सिक्सटी। ठीक है, तो ये याद रखना बच्चों आपको। अगला, अगला क्या है कि हमने ये कर लिया, उसके बाद कुछ बेसिक फॉर्मूले, जैसा कि आपको पता है P B P H H B. ठीक है जी, पंडित बद्री प्रसाद हर हर भोले सोना चांदी तोले, इस टाइप का वही कुछ आप लोगों ने अपने स्कूल में सीखा होगा। ठीक है, और हिंदी वालों ने सीखा होगा लाल कद्दू का चार। ठीक है, अब होता क्या है, हम लोगों ने अच्छे से सीख रखा है भाई, जो ये पहला पार्ट होता है साइन, ये साइन थीटा का होता है, मतलब परपेंडिकुलर अपॉन में हाइपोटेनियस। और जो कॉस थीटा होता है वो बीच वाले का पार्ट होता है, मतलब बेस अपॉन में हाइपोटेनियस। और जो लास्ट वाला पार्ट होता है वो किसका होता है बच्चों, वो होता है आपका टेन थीटा का, यानी कि परपेंडिकुलर अपॉन बेस। ठीक है, तो भाई परपेंडिकुलर मतलब होता है लंब बटा कर्ण, यानी ये पहला वाला साइन का। ठीक है, बेस अपॉन में हाइट मतलब आधार बटा कर्ण, मतलब ये दूसरा वाला हिस्सा कॉस का। और तीसरा परपेंडिकुलर अपॉन बेस मतलब लंब बटा आधार। ठीक है, तो ये हो गया बच्चों। तो हिंदी वाले ऐसे कर सकते हैं और इंग्लिश वाले ऐसे कर सकते हैं, तो कोई सा भी तरीका अपना लो, सारे सही है। ठीक है, चलिए तो ये हो गया भाई, ये हो गया। अच्छा, अब आगे बात करते हैं। हम लोगों ने इतना कर लिया भाई, sine theta cos theta tan theta का ये सब कर लिया। ठीक, तो इतने से ही फॉर्मूले में हमारा सारा काम निकल जाएगा। अब मैं आपको एक बात, छोटी सी एक बात और बताना चाहूंगा, वो भी ध्यान से सुनिएगा बच्चों। जमीन हमेशा आपकी बेस होएगी, जो धरती है, क्योंकि भाई अब एक बात बताओ, आप जब भी कोई चीज ऑब्जर्व करोगे ऊपर की तरफ, ऊपर देखा आपने, मतलब जब आप नीचे से ऊपर की तरफ देख रहे हैं तो भाई आप खड़े कहां पर हैं, जमीन पे, तो जमीन ही आपके लिए बेस बनेगी। ठीक है, तो जमीन आपके लिए बेस बन गई। अब मान लीजिए आप यहां पर खड़े हैं, यहां पे कोई टावर है, आपने ये देख लिया, तो देख रहे हो ये रहा टावर, ये रही जमीन, तो उनके बीच में क्या बना, 90 डिग्री का। भाई ये मान लीजिए कोई टावर है और ये आपके लिए भाई कोई ये क्या हो गया, ग्राउंड हो गया। ठीक है, ये टावर हो गया, ये जमीन हो गई। अब भाई यहां से आप खड़े हैं और इसको टावर को देख रहे हैं, क्या देख रहे हैं, टावर को देख रहे हैं। तो भाई क्या हुआ, इनके बीच में टावर और ग्राउंड के बीच में 90 डिग्री का एंगल। तो ध्यान रखिएगा बच्चों, अब 90 डिग्री के सामने वाला आपको अच्छे से पता है हाइपोटेनियस होता है, और जो भी एंगल बना रहे हो आप, एंगल के सामने वाला परपेंडिकुलर होता है, और जमीन ऑलवेज क्या होगी, बेस होगी। जमीन ऑलवेज क्या होगी आपकी, बेस होगी। तो ध्यान रखना भाई, जमीन हमेशा क्या रहेगी आपकी, बेस रहेगी, और जो एंगल के सामने वाला ऑलवेज परपेंडिकुलर रहेगा, और क्या होगा भाई, 90 डिग्री के सामने वाला हाइपोटेनियस। अब कौन सा ट्रिक कब यूज करना है ये भी ध्यान रखो भाई। देखो, अगर आपको परपेंडिकुलर और हाइपोटेनियस का केस दे रखा है तो आप ऑलवेज साइन थीटा यूज करेंगे। ध्यान से सुन लो मेरी बात, मैं क्या कह रहा हूं। अगर आपको परपेंडिकुलर और हाइपोटेनियस का केस दे रखा है, मतलब कि लंब और कर्ण का केस दे रखा है, तो आप साइन थीटा का प्रयोग करेंगे। अगर आपको बेस और हाइपोटेनियस का केस दे रखा है तो आप कॉस थीटा का इस्तेमाल करेंगे, यानी आधार का और कर्ण का अगर आपको केस दे रखा है तो आप कॉस थीटा का इस्तेमाल करेंगे। और वही अगर आपको परपेंडिकुलर और बेस का सिद्धांत दे रखा है तो आप टेन थीटा का इस्तेमाल करेंगे भाई, यानी लंब बटा कर्ण।
सॉरी लंब बटा आधार, यानी लंब और आधार का रिलेशन दे रखा है तो आप टेन थीटा का इस्तेमाल करेंगे। समझ में आई बात? तो इस तरीके से हमें इसके ये बेसिक्स पता चल गए हैं और ये बेसिक्स ये हमें याद रखना बहुत जरूरी है क्योंकि इसी के आधार पे हम सारे क्वेश्चन कर पाएंगे। तो जल्दी से इसको नोट कर लो, फिर मैं आपको एक एक करके क्वेश्चंस करवाना शुरू करता हूं। चलिए, तो आप सभी ने ये नोट कर लिया होगा, है ना। अब मैं इसके आगे की कहानी आपको सुनाता हूं। तो निकाल लीजिए क्वेश्चन नंबर फर्स्ट 9.1, ठीक है। बुक के साथ बैठेंगे सभी बच्चे और एक एक करके काम करेंगे हम। क्वेश्चन नंबर बच्चों फर्स्ट 9.1, आपसे कहा गया है कि भाई एक सर्कस आर्टिस्ट है जो 20 मीटर लंबी रस्सी पर चढ़ रहा है, ठीक है जी, जो एक पोल के टॉप से टाइटली बांध दिया गया है, कहां पे? ग्राउंड पे। मान लीजिए बच्चों आपके पास ये पोल दिया गया है। बच्चों ध्यान रखना, इसमें इस को, इस चैप्टर में आपको फिगर के ऊपर ही काम करना है। अगर बच्चों फिगर अच्छे से बनाने आ गई तब तो आप इस क्वेश्चन में भाई झंडे गाड़ देंगे, ठीक है। तो बड़े ध्यान से पढ़ना सभी को कि भाई मान लीजिए पोल है एक, और इस पोल से मैंने रस्सी बांध दी यहां जमीन पे और बिल्कुल टाइट बांध दी, ये मैंने यहां पे बांध दी पी पॉइंट पे, ठीक है, रस्सी बांध दी बिल्कुल टाइट, और कह रहे जो रस्सी है ना वो 20 मीटर लंबी है, 20 मीटर लंबी रस्सी है भाई ये। अब कह रहा है कि खंबे के टॉप से बांध दी, तो कह रहा बताओ अगर ये जमीन के साथ, कौन, रस्सी जमीन के साथ, ग्राउंड के साथ 30 डिग्री का एंगल बना रही है, तो बताइए पोल की हाइट कितनी है।
पोल की हाइट कितनी है? ध्यान से देखो बच्चों, भाई पोल की अपनी कोई ना कोई हाइट होगी। मैंने इसे मान लिया एच, मैंने इसे क्या मान लिया? एच। रस्सी की हाइट क्या दे रखी है? ट्वेंटी, ठीक है। और जो रस्सी है, रोप है, वो जमीन के साथ कितने का एंगल बना रही है? थर्टी डिग्री का। ये बात हमें खुद नहीं लिया है, ये बात हमें पहले से ही क्वेश्चन के अंदर दिया गया है। अब जैसा कि मैंने आपसे बात की भाई कि जब भी परपेंडिकुलर और हाइपोटेनियस का केस हो तो साइन थीटा को लो, ठीक है, और जब भी बेस और हाइपोटेनियस का केस हो तो कॉस थीटा को लो, और जब भी परपेंडिकुलर और बेस का केस हो तो टेन थीटा को लो। तो बस बात खत्म, ठीक है। इसको पी नाम दिया, इसको क्यू नाम दो, इसको आर नाम दो, ठीक है। और सबसे पहले एक काम करो, let the height of, let the height of pole, pole की हाइट ले लो भाई एच मीटर, माना खंबे की लंबाई, खंबे की लंबाई, माना खंबे की लंबाई एच मीटर, ठीक है। And the length of rope, हाँ जी बोलो, रोप की लंबाई कितनी है? ट्वेंटी मीटर, ठीक है। रस्सी की लंबाई, ठीक है, क्या भाई, लस्सी, रस्सी की, लस्सी बोल रहा हूं सॉरी, रस्सी की लंबाई बीस मीटर, ठीक है। अब मैंने क्या बताया था, आप पहले ये चेक करो कि आप जाना किसमें चाहते हो, साइन थीटा में जाना चाहते हो, कॉस थीटा में जाना चाहते हो, टेन थीटा में जाना चाहते हो, तो उसके लिए हमें कंडीशन चेक करनी पड़ेगी। तो आप चेक करो कि क्या निकालना है और क्या है। तो देखो ये आपके पास जो एंगल दिया हुआ है, एंगल के सामने वाला परपेंडिकुलर होता है, ये बात जानते हो जी बिल्कुल, एंगल के सामने वाला परपेंडिकुलर, और 90 डिग्री के सामने वाला कौन होता है? 90 डिग्री के सामने वाला होता है कौन भाई? हाइपोटेनियस। तो मुझे परपेंडिकुलर मिल गया और हाइपोटेनियस मिल गया, तो परपेंडिकुलर और हाइपोटेनियस किसमें आता है? साइन थीटा में आता है। परपेंडिकुलर और हाइपोटेनियस किसमें आता है? साइन थीटा में आता है। तो बस बात खत्म, क्योंकि मुझे पता है एंगल के सामने वाला परपेंडिकुलर और 90 डिग्री के सामने वाला हाइपोटेनियस होता है। क्या होता है? हाइपोटेनियस होता है, ठीक है भाई। ये रहा परपेंडिकुलर, ये रहा हाइपोटेनियस, और ये कितना आ गया भाई आपका? 20 मीटर। ये कितना आ गया आपका? 20 मीटर। तो जब परपेंडिकुलर हाइपोटेनियस हो तो साइन थीटा में जाएंगे, तो बोलेंगे in triangle P Q R sine thirty, क्योंकि परपेंडिकुलर कौन है? आर क्यू, और ये कौन है? हाइपोटेनियस कौन है? P R. साइन थर्टी की वैल्यू एक बटा दो, आर क्यू कितना है? एच, पी आर कितना है? ट्वेंटी। ट्वेंटी यहाँ पे मल्टीप्लाई और डिवाइड कर रहा है, यहाँ आके मल्टीप्लाई करेगा, कट गया टेन, तो लो जी हाइट ऑफ पोल कितना आ गया? टेन मीटर, खत्म आंसर। तो इतना सिंपल सा है बच्चों, ठीक है, नोट करो, अगला क्वेश्चन कराते हैं।
चलिए बच्चों, तो अगला क्वेश्चन करते हैं, क्वेश्चन नंबर थ्री। सेकंड भी करेंगे, टेंशन मत लो, लेकिन पहले थ्री कर लो। पहले मैं आपको इस चैप्टर के रंग में रंगना चाहता हूं कि भाई आपको ऐसा फील ना हो कि यार कहीं टफ चैप्टर तो नहीं उठा लिया सर ने अचानक से एकदम से ही, ठीक है। तो टफ कुछ भी नहीं है, अभी ये थोड़ी देर में ये चैप्टर आपका फेवरेट बनने वाला है, ठीक है। चलिए अब कह रहा थर्ड क्वेश्चन, बहुत प्यारा क्वेश्चन है। कह रहा भाई एक ठेकेदार है, कॉन्ट्रैक्टर है, और उसको ना दो झूले, दो स्लाइड वाले झूले, स्लाइडर का कॉन्ट्रैक्ट मिला पार्क में लगाने का। एक मिला पांच साल से छोटे बच्चों के लिए और एक मिला पांच साल से बड़े बच्चों के लिए। तो देखो क्या कॉन्ट्रैक्ट मिला कि भाई पांच साल से जो छोटे बच्चे हैं उनके झूले की हाइट डेढ़ मीटर होनी चाहिए बस। और ये रहा झूला, स्लाइड वाला झूला, ठीक है। तो कह रहा बताओ इस स्लाइड वाले झूले की लेंथ कितनी है। लेकिन एक झूला और बनाया उसने, एक झूला और इंस्टॉल किया, इस वाले झूले की हाइट, इस वाले झूले की हाइट तीन मीटर दी हुई है पहले से ही। और कह रहा है इसके स्लाइड की लेंथ बताओ, इसको मैंने वाई मान लिया। फिर से समझो क्या है, कॉन्ट्रैक्टर है, ठेकेदार है, उसको दो झूले लगाने हैं। पहला झूला उसने डेढ़ मीटर ऊंचा लगाया, ये स्लाइड हो गया। दूसरा झूला उसने तीन मीटर ऊंचा लगाया, ये स्लाइड हो गया। अब ये हो गया भैया पी, ये हो गया क्यू, ये हो गया आर, और ये मान लो ए, ये मान लो बी, और ये मान लो सी। ए बी सी और पी क्यू आर, इस तरीके से इन्होंने दो ट्रायंगल ले लिए। अब इसको शुरू करो भाई और इस पे काम करेंगे हम। तो पहले let the length of, let the length of slider, slider of below five year five year children. तो कितना मान लिया भाई, एक्स मीटर। माना पांच साल से कम के बच्चों के लिए के लिए झूले की लंबाई, झूले की लंबाई, ठीक है, and the and the length of slider of above five year children Y metre, ठीक है, तथा पांच साल से बड़े बड़े बच्चों के लिए झूले की लंबाई, ठीक है, वाई मीटर। अब क्या करेंगे, now the height of smaller slider 1.5 metre, छोटे झूले की लंबाई डेढ़ मीटर, ठीक है, and the height of larger slider three metre, बड़े झूले की ऊंचाई, सॉरी लंबाई नहीं है बच्चों, सॉरी सॉरी सॉरी, ऊंचाई है ये की ऊंचाई, बस मैं लिखने का ही है बच्चों, ठीक है ना, मेन लिखने का ही है, एक बार लिख लोगे तो बात ही खत्म फिर। चलो अब यहां पे देखो, ठीक है, इसमें आ जाओ पहले इन ट्रायंगल, पहले छोटे वाले में आ जाते P Q R, P Q R. अब देखो बच्चों दोनों का एंगल दिया हुआ है आपको, दोनों का कुछ एंगल भी दिया हुआ है। क्या एंगल दिया हुआ है ये भी बता देता हूं आपको, सॉरी मैं बताना भूल गया था, मिस्टेक हो गई मुझसे। कह रहा भाई छोटा झूला, छोटा झूला थर्टी डिग्री पे इंक्लाइंड है और बड़ा झूला सिक्सटी डिग्री पे इंक्लाइंड है, ठीक है भाई, छोटा झूला थर्टी डिग्री पे इंक्लाइंड है और बड़ा झूला सिक्सटी पे, तो बस बात खत्म। देखो भाई एंगल के सामने वाला परपेंडिकुलर, नाइंटी डिग्री के सामने वाला हाइपोटेनियस, हमें दिया हुआ क्या है परपेंडिकुलर, निकालना क्या है हाइपोटेनियस, तो परपेंडिकुलर और हाइपोटेनियस का मतलब क्या हुआ साइन थीटा, यूज करो भाई, साइन थीटा मतलब साइन थर्टी, परपेंडिकुलर का मतलब आर क्यू और बेस का मतलब वो सॉरी हाइपोटेन्यूज का मतलब पी आर। हाँ भाई, sine thirty one by two और ये कितना वन पॉइंट फाइव और ये कितना पी आर, पी आर बोले तो पी आर बोले तो एक्स, एक्स वहां जाएगा भाई, डेढ़ को दो से मल्टीप्लाई करो तो डेढ़ दूनी तीन, तो तीन मीटर आ गया भाई आंसर। यानी छोटे झूले की लेंथ कितनी आ गई, तीन मीटर। छोटे झूले की लेंथ कितनी है, तीन मीटर। अब निकालो बड़े झूले की, तो भाई बड़े झूले में भी देखो now in triangle, now in triangle A B C, हाँ जी, एंगल के सामने वाला परपेंडिकुलर, 90 डिग्री के सामने वाला हाइपोटेनियस, तो बस साइन 60, परपेंडिकुलर क्या है बी सी, हाइपोटेनियस क्या है ए सी, तो ये कितना हो गया root three by two, B C कितना भाई तीन, ये कितना है वाई, तो वाई को उधर ले जाओ रूट थ्री वाई, दो को इससे मल्टीप्लाई करो, तीन दूनी छह, रूट थ्री इधर आके क्या करेगा डिवाइड, और आपको पता ही है रूट हम कभी नीचे रहने नहीं देते, तो रैशनलाइज करेंगे, तो रूट थ्री से मल्टीप्लाई रूट थ्री से डिवाइड, तो आएगा छह रूट तीन और रूट तीन रूट तीन तीन, तीन से छह कटेगा दो, वाई की वैल्यू दो रूट तीन। तो प्यारे बच्चों दो रूट तीन मीटर। तो छोटे झूले की लंब की जो ये आई, छोटे झूले की जो लेंथ आई वो कितनी आई थ्री मीटर, और बड़े झूले की क्या आई दो रूट तीन मीटर। अब ये मत कहना कि सर ये तो छोटे झूला तीन का आ रहा है, बड़ा झूला दो का आ रहा है, तो ये तो गलत है। तो गलत नहीं है, सही है, बस यहाँ पे वैल्यू की कमी है। आप रूट थ्री की वैल्यू याद कर लो, वन पॉइंट सेवन थ्री टू होती है, ठीक है। तो अगर आप इसको देखो मल्टीप्लाई करोगे वन पॉइंट सेवन थ्री टू से, तो आप देखो टू टू जा फोर, थ्री टू जा सिक्स, सेवन जा फोर्टीन पॉइंट एक और टू जा वन, तो देखो आई ना थ्री पॉइंट फोर सिक्स फोर, तो इससे तो ऊपर ही आ गई, किससे भाई थ्री से तो ऊपर आई ना। तो बस इस तरीके से है ये, समझ में आ रही बात। तो हमने यानी ये देखा कि अगर हमारे पास रूट थ्री की वैल्यू गिवन हो तो हम ये वैल्यू पुट करेंगे, और गिवन नहीं है तो यही छोड़ दो, तब भी आंसर ठीक है। क्लियर? चलो नोट करो इसे, नोट करो, फिर अगला कराता हूं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, ये आपने नोट कर लिया होगा, अगला क्वेश्चन कराता हूं। चलो बस आपको वीडियो पॉज करना है और फटाफट नोट कर लेना है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, हाँ जी, नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्ड के बाद फोर्थ। फोर्थ देखो, बहुत सिंपल क्वेश्चन है, बहुत सिंपल। मैं अभी जानबूझ के आपको सिंपल सिंपल क्वेश्चन करा रहा हूं ताकि आप क्वेश्चन से फैमिलियर हो जाओ। The angle of elevation of the top of the tower from the point on the ground which is 30 meter away from the foot of the tower is 30 degree, find the height of tower. लो जी बच्चों, ये एक टावर है आपके पास, थोड़ा टेढ़ा मेढ़ा बन गया, ये एक टावर है और इस टावर से 30 मीटर दूर, कितने मीटर दूर? 30 मीटर दूर एक पॉइंट है। ये क्वेश्चन कह रहा है सारी बातें, क्या कह रहा है कि ये एक टावर है, टावर से 30 मीटर दूर एक मान लीजिए पॉइंट है P, और मैंने इस P point से इस टॉप के, इस टावर के टॉप को देखा, इस टावर के टॉप को देखा और एंगल बनाया 30 डिग्री का। एंगल कितने का बनाया? 30 डिग्री का। तो बताइए टावर की हाइट क्या है? तो P Q R, let the height of tower, let the height of tower क्या मानूंगा? H metre माना टावर की ऊंचाई, ठीक है। And the distance between, distance between tower and pole, tower and observer, तो कितनी भाई? 30 मीटर। तथा प्रेक्षक और टावर के बीच की दूरी, टावर के बीच की दूरी, तो टावर के बीच की दूरी कितनी है? 30 मीटर। नाउ अब जल्दी से बताओ, हाँ जी, ये रहा परपेंडिकुलर एंगल के सामने वाला, और हमें गिवन क्या है? बेस। तो बच्चों बेस दिया गया है और परपेंडिकुलर दिया गया है, तो सॉरी मैंने मिटा दिया, हाँ भाई, परपेंडिकुलर हाइपोटेनियस साइन थीटा का होता है, बेस हाइपोटेनियस कॉस थीटा का होता है, परपेंडिकुलर बेस टेन थीटा का होता है। तो हाँ भाई देखो क्या क्या है दिया हुआ है आपको, बेस निकालना है आपको परपेंडिकुलर, क्योंकि एंगल के सामने वाला परपेंडिकुलर और लेटा हुआ बेस, तो परपेंडिकुलर अपॉन बेस क्या होता है? टेन थीटा। तो यानी in triangle P Q R tan theta, theta की जगह पे क्या है? 30, परपेंडिकुलर कितना है? आर क्यू, बेस, बेस कितना है? P Q. तो भाई टेन थर्टी कितना होता है? One upon root three. R Q कितना है? एच, और पी क्यू कितना है? 30। 30 यहाँ डिवाइड कर रहा हूं, वहां जाके मल्टीप्लाई करेगा, अब आपको पता ही है, रैशनलाइज करते हैं हम लोग, तो thirty root three, root three से मल्टीप्लाई, रूट थ्री से divide, thirty root three, root three root three three cut गया दस, एच की वैल्यू कितनी आ गई दस रूट तीन मीटर। कर लो, अगर रूट थ्री की वैल्यू दी है तो वैल्यू पुट करना, नहीं दी है तो छोड़ देना, ठीक है। नोट करो, करो, फिर पांचवा कराता हूं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फाइव, भाई इससे आसान क्वेश्चन कुछ नहीं हो सकता इस दुनिया में। कह रहा भाई एक पतंग है जो साठ मीटर ऊपर उड़ रही है। ये लो जी, ये हो गई पतंग, प्यारी सी पतंग, ये रही पतंग। ये बच्चों साठ मीटर ऊपर उड़ रही है ग्राउंड से, सिक्सटी मीटर ऊपर उड़ रही है ग्राउंड से। अब कह रहा है कि इसका जो मांझा है, यानी कि जो डोर होती है इसकी, मांझा जो है वो बिल्कुल खींच के टाइटली जमीन पे बांध दिया गया। कहां पे बांध दिया गया? मतलब मांझे को, मतलब मांझा लेकर आए, लेकर आए और जमीन पर बिल्कुल टाइट तरीके से बांध दिया। टाइट मतलब क्या, नीचे टाइट नहीं बांधा है, मतलब ऐसा बांधा है कि इस जो ये मांझा है ना, इसमें लचक नहीं है, बिल्कुल सीधी खड़ी हो गई है पतंग, ठीक है। और ये इसका बेस हो गया। अब जमीन से जब इसने इसको बांधा तो बांधने के बाद एंगल बना कितने का, सिक्सटी डिग्री का। कितने का बना, सिक्सटी डिग्री का, और ये तो नाइंटी होगा। तो कह रहा बताओ इस मांझे की लंबाई क्या है, मतलब कि नाइंटी डिग्री के सामने वाला हाइपोटेनियस मैं मान लेता हूं एक्स मीटर, और जमीन से कितना ऊपर उड़ रहा भाई है, सिक्सटी मीटर। तो आप एक बात बताओ, एंगल के सामने वाला कौन होता है, परपेंडिकुलर, और हमें चाहिए क्या, हाइपोटेनियस। तो परपेंडिकुलर और हाइपोटेनियस किसमें होते हैं, साइन थीटा में होते हैं। बस बात खत्म हो गया। हाँ भाई, let the length of string, यही दिया हुआ है ना, मांझे का तो नाम यही दिया हुआ है। हाँ, स्ट्रिंग कितनी मानोगे, एक्स मीटर माना मांझे की लंबाई।
एक्स मीटर, ठीक है। And the height of, height of, height of kite, पतंग की ऊंचाई 60 मीटर तथा पतंग की ऊंचाई, ठीक है, 60 metre. Now in triangle P Q R, Q R, ठीक है, हाँ जी, तो बस क्या लगेगा, साइन थीटा, साइन थीटा मतलब sine 60, perpendicular R Q, hypotenuse P R, root three by two R Q sixty, P R X, X उठा के उधर ले गए, रूट थ्री एक्स, दो से मल्टीप्लाई वन ट्वेंटी, रूट थ्री या मल्टीप्लाई कर रहा है इधर आके डिवाइड, फिर आपको पता ही है रैशनलाइज करना हमारा जन्म सिद्ध अधिकार है। वन ट्वेंटी रूट थ्री और ये root three root three three cancel किया फोर्टी, एक्स बराबर फोर्टी रूट थ्री मीटर, और अगर रूट थ्री की वैल्यू दी है तो उससे मल्टीप्लाई, ठीक है, ठीक है। तो बच्चों इसके बाद मैं आपको अब क्वेश्चन दे रहा हूं घर से करके लाने के लिए, क्वेश्चन नंबर टेन तक, कहां तक, क्वेश्चन नंबर टेन तक, छह सात आठ नौ दस, ठीक है। तो आज की क्लास यहीं खत्म कर रहा हूं, क्वेश्चन नंबर टेन तक मुझे करके ला के दिखाओगे सभी बच्चे, ठीक है। चलिए तो इसको नोट कर लीजिए, बाकी नेक्स्ट क्लास में।